Hello everyone, welcome back to my channel. ये recruitment है कार्यालय महानिदेशक पुलिस अपराध हरियाणा की तरफ से। बेसिकली हरियाणा का ये recruitment है और ये वॉक इन इंटरव्यू है, ये कोई यहाँ पे एग्ज़ाम नहीं होगा। Cyber crime police station Panchkula में IT प्रोफेशनलों के लिए, जो IT professionally जो पोस्ट होती हैं उनके लिए आउटसोर्सिंग पॉलिसी भाग दो के अंतर्गत एक वर्ष की अवधि अर्थात 2021-22 के जो आवश्यकता अनुसार बढ़ाई जा सकती है के लिए संविदा आधार पर तत्कालीन भरे जाने अनिवार्य हैं। और देखिए यहाँ पर पहले एक साल की अवधि देंगे, उसके बाद आपका टेन्योर बढ़ा देंगे। सबसे पहली जो पोस्ट है सीनियर सिस्टम एनालिस्ट, जिसमें बीटेक या एमटेक मांग रखी है किसी भी स्ट्रीम में मिनिमम 50% या फिर बीसीए, एमसीए, पीजीडीसीए 50% या फिर एमएससी फोरेंसिक में आपकी 50% क्वालिफाई मांग रखा है। और मिनिमम एक्सपीरियंस टू इयर्स का cyber forensic, disk forensic, mobile forensic, cyber crime investigation, cyber security, programming, data analysis etcetera, इस टाइप का अगर आपका एक्सपीरियंस है दो साल का तो यहाँ पर दस पोस्ट हैं और आपकी जो कॉन्ट्रैक्ट फीस दी जाएगी पर मंथ की वो दी जाएगी उनतालीस हज़ार दो सौ रुपये। सेकंड जो पोस्ट है प्रोग्रामर डाटा एनालिसिस्ट की है, BE, BTech, MTech in any stream with 50% marks, BCA, MCA, PGDCA with 50% mark, MSc forensic minimum 50%, मतलब सेम क्राइटेरिया है दोनों ही पोस्ट के लिए, क्वालिफिकेशन सेम है। One year in cyber forensic same यहाँ पर एक्सपीरियंस मांग रखा है, दस पोस्ट हैं, सत्ताईस दो सौ यहाँ पर आ, जो है फीस, मतलब ये आपकी सैलरी दी जाएगी। यहाँ पर two year forensic cyber forensic में एक्सपीरियंस है, यहाँ पर वन ईयर का है। अब यहाँ पर कैसे करना है ऑनलाइन एप्लीकेशन, या तो आप ये कोड स्कैन कर सकते हो साइबर क्राइम यूनिट का, या फिर आप यहाँ से अप्लाई ऑनलाइन, ये ऑफिशियली वेबसाइट है, यहाँ पे ये ऑफिशियली जाके आप यहाँ पर पंचकुला साइबर पुलिस स्टेशन अथवा किसी अन्य स्थान के लिए आबंध किया जाएगा। उपरोक्त पद के लिए जो एज लिमिट रहेगी 18 से 42 साल तक। विभाग चयन प्रक्रिया के दौरान बिना कोई कारण बताए किसी श्रेणी में पद को घटाने और बढ़ाने का पूर्णतः वापस लेने का अधिकार सुरक्षित रखता है। मतलब ये जो पोस्ट हैं बढ़ भी सकते हैं घट भी सकती हैं। चयन कमेटी उम्मीदवारों के मामले में न्यूनतम योग्यता, अपेक्षित अनुभव में बदलाव, छूट देने का अधिकार सुरक्षित रखती है, अन्यथा किसी श्रेणी में अर्ह नहीं है।
कोई टीए डीए नहीं दिया जाएगा जब आप इंटरव्यू के लिए जाओगे। और वॉक इन इंटरव्यू आपका राज्य अपराध शाखा हरियाणा मुख्यालय मोगी नंद पंचकुला में 27 अप्रैल को 10 से 5 बजे तक आयोजित किया जाएगा। एसपी साइबर क्राइम महानिदेशक पुलिस अपराध हरियाणा। ये लगभग 20 पोस्ट हैं, 10 पोस्ट ऊपर वाली कैटेगरी में और 10 पोस्ट इस बारे में। एक है सिस्टम एनालिसिस्ट और एक है program data analyst. Cyber crime की तरफ से cyber crime of Haryana police, यहाँ पर ये पोस्ट है। सो, अगर कोई यहाँ से ये क्वालिफिकेशन रखता है और इंटरेस्टेड है तो यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। Thank you so much.